हेलो वरिवन, वेलकम बैक टो अनलाइन स्टेडियों, आज हम इस वीडियो में लेकर रहा हैं सेट नमबर 16, लेकिन वेंस आज की इस वीडियो में क्वेशन्स थोड़ी से कम हैं, 50 क्वेशन्स ही हम लोग डिसकस करने वाले, लेकिन क्वेशन्स काफी अच्छे हैं, तो एंड का 2 के साथ कहां मिल रहा है, option 2 जग मिल रहा है, यानि B का 1 भी मिल जा रहा है, तो चले डारेट हम C को चेक करते हैं, C किस के साथ मिलेगा, तो गुदावरी की बात के, तो गुदावरी जो है, वो कहां से निकलता है, यह आपका त्रिमबकेसवर, यानि पस्चमी घार्ट मे त्रिमबकेसवर की पहाड़ी से निकलता है, C का 4 के साथ मैच होगा, राइट आंसर हो जाता है, option D, यहाँ पर, अगर हम कृष्णा की बात के, तो कृष्णा नदी, महाबलेसवर, महाराष्ट के महाबलेसवर से निकलता है, इसे याद रखना है, तो correct answer, option D को टिक करेंगे नेक्स्ट रखने की निमलीखित में से कौन सी वातावरणिये गैस, जो है, वो ग्रिन हाउस गैस होती है, ग्रिन हाउस गैस होती है, कौन, तो carbon dioxide correct होगा, nitrous oxide और साथ इसाथ जलवास्प, सबसे जाता जलवास्प की मात्रा होते हैं, यह ध्यान रखना है, second number पे carbon dioxide आता है, तो कुल मिलाकर देखें, तो सिर्फ दो नहीं होगा, बाकी सभी होगे, एक, तीन, चार यहाँ पे correct answer, यानि option हम एक को take करें, question number 3, मानों की आँख में निकट दिस्टी को ठीक किया जाता है, निकट दिस्टी दोस्ट जिसे हम लोग myopia के नाम से जानते हैं, इसे ठीक किया जाता है किस तरह से, तो कई बार हम लोगन discussion किया, जैसे दो पर तीन याद रखिए, और तीन पर चार याद रखिए, अब ये दो पर तीन क्या है, तीन पर चार क्या, मैं आपको एक बार अच्छे से explain करता हूँ, देखिए, दो का मतलब हो गया दूर, ठीक है, दो मतलब द दूर, और तीन मतलब उतल, तो इस तरह से clear होगा, यानि कि दूर द्रिश्टी दोस की बात करें, तो वहाँ पर उतल को टिक करेंगे, और जब निकट द्रिश्टी दोस की बात करें, निकट यानि कि तीन लेटर हो रहा है, इसमें तो निकट आवतल, आवतल इस तरह से, ठ समझादू ओतल का मतलब होता है कनकेव और उतल का मतलब होता है कन्वेक्स तो यहां पर हम बात करें निकल दिश्टी दोस्त तर तीन हरा है तो तीन पर चार आएगा यानि ओतल लेंज कनकेव लेंज का पर्योग करके ठीक कर सकते हैं करेक्ट आंसर ओप्सन B होगा जारवे कल्चर एक चालकोलितिक पुरा ततविक अस्थाल था जो वर्तमान समय में निमलीखित में से किस भारती राज्य में इस्तेत हैं जारवे कल्चर, इसका समन्द हो जाता है महाराष्ट से, option C, महाराष्ट से, जो की next questions कह रहा है कि, मुसी और भीमा, किसकी सायक न दिया है, तो ये कृष्णा की सायक न दिया है, C, answer, correct होगा, कृष्णा, कृष्णा की अन्य सायक न दियों में, जैसे तो भद्रा फेमस है, को बहुत important है, इसे याद रखेगा, और इसका मुख्याले पड़ता है, New York, option C, New York, सिवाजी ने अपना पहला कीला कहां बनाया था, सिवाजी ने अपना पहला कीला कहां बनाया था, तो पहला कीला रायगड, option C, रायगड, नवाब गंच पक्षे विहार किस जनपद में इस् Lucent का पूरा निचोड उस वीडियो में आपको मिलेगा, पूरे पांच घंटे में जिगरॉफी को आप खतम करिए, और फिर देखिए कितना मजा आएगा, तो देखिए यहाँ पे नवाब गंच पक्षी विहार की बात कहीं, तो उनाओ, correct answer, option E, उनाओ को टिक करेंगा, 1868 में प्रकासित कौन सा समचार पत्र को वर्नाकलोर्स प्रेस आक्ट से बचाने के लिए, 1888 इसे में इस समचार पत्र को अंग्रेजी सप्ताहिक में परिवर्तित कर दिया गया था, पहले ये बंगाल में प्रकासित होता था, लेकिन वर्नाकलोर्स प्रेस आक्ट से बचने के लिज़ को 1888 में रातो रात चेंज कर दिया गया था अंग्रेजी सप्ताहिक पत्रिका में और ये था अम्रित बजार पत्रिका option C ठीक है जिसके संपादक की बात के तो दो भायों के द्वारा एक तो सिजिर कुमार घस और मोदिलालगुस ध्यान रखेगा next one क्या है सब्द इक्ता का मतलब क्या इक्ता प्रथा को start किसने किया था il t hood miss ने start किया था और इसका मतलब था कि नगद वीतर के बदले किसी बसेशी स्चेतर का राजस वे सौपना option B को different करेंगे इक्ता प्रथा को समाप्त किसने किया था अलाव दिन खिल्जी ने किया था, सरीर के किस अंग की खराबी से मदू में हिरोग होता है, मदू में हिरोग का प्रकोप होता है, तो मदू में जो होता है, डाविटीज जो होता है, पेंक्रियास, पेंक्रियास के बीटा जो उकोसिक है, वहां से इंसुलिन का सरावन होता है, तो मतलब पेंक्रियास यानि कि अगना से कह सकते अगना से कोई खराबी आने पर अकबर द्वारा बनाये गए उपासना भवन पूजा गरी का नाम क्या उपासना भवन या फिर पूजा गरी का नाम क्या इसे इबादत खाना के नाम से जाना गया इबादत खाना के स्थापना करीब 1575 इसे में हुआ था और सभी लोगों के लिए खोल दिया गया था ये 1578 इसे में मंत्री इसके लिए विक्तिकत रूप से जिम्यदार होते हैं ध्यान रखेगा इस questions में पूछा गया कि विक्तिकत रूप से जिम्यदार होते हैं तो करेक्ट आंसर क्याओगा? राष्ट्य विकास परीशत का घथन किस वर्स किया गया था? त इसका घठन 1602 शे अगस्ट 1902 ऑप्सन डी मुल पर जिवी के रूप में विवहार करने वाला पौधा कौन सा है मुल परिजीवी यान जिसको इंगलिस में परसाइट कहा जाता है परसाइट के रूप में विवहार करने वाला पौधा कौन सा है तो कासकुटा यानि की अमरवेल C will be correct answer ध्यान रखेंगे कुछ सिक्ष में जिवो की सहता से वायुमंडल में पुसक ततो का पुनर चक्रन होता है इन सुक्ष में जिवो को क्या कहा जाता है इन्हें कहते हैं इन्हें हम लोग किस नाम से जानते हैं सही answer होगा अप घटक अप घटक option C ठीक है बते कि मुस्लिम लीग का गठन कब किया गया था ये भी important questions है तो इसका सही answer होजागा 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हुआ option C मंचका और डॉक लिमिटेड कहां सती थे मंचका और डॉक लिमिटेड कहां सती थे मंचका और डॉक लिमिटेड पढ़ता है जो की मुंबई में ठीक है मुंबई यहाँ पर करेक्टरांस रोगा एक होता है गार्डन रीच अक्सर पूछा जाता है इसको याद रहे है कोल कता में ग्रीन हाउस गैसों की अधारना किस की थी कई बार हम लोगों इसके बारे में डिसकसन क्या हुआ एक फ्रांसीसी गड़ी तक गे थे जिनका नाम था जोसेफ फ्यूरियर इन्होंनी 1827 इस्यू में डिन हाउस गैसों की अधारना दी थी यानि उन्होंनी सबसे पहले बता था जोसेफ फ्यूरियर निमलीखित में से कौन रूपी परिवर्थनियता के सबसे अच्छा परिभासा है क्या बनेगा राइट अंसर तो यहाँ पर कह सकते हैं कि अन्य मुद्राओं के लिए रूपे के रूपांतरन के अनुमती और इसके विप्रित करेक्ट अंसर ओप्शन C को टेक कर सकते हैं मालेगां समीती की स्थापना भारती प्रतिभूती और विनिमैन बोड यानि सीबी के द्वरा की गए थी और इस समीती ने उनीस्तो पिंचानवय में अपनी सिफारिसे दी इस समीती का गठण किसके सुधारों में सिफारिस करने के लिए किया गया था बताईए तो इसका घठन किया गया था प्रात्मिक बजार प्रात्मिक बजार में सुधारों की सिफारिस करने के लिए किया गया था क्रिश्टन अधी पर अलमाटी बांध पर्योचना किन राज्यों के बीच मुद्दा हैं तेश्टान अधी पर बना अलमाटी बांध जो है ये तो ध्यान रखना है और ये तो है करनाटक के साथ साथ आंदर परदिश ऑप्सन ए यहाँ पर करेक्ट होगा इन दोनों के बीच विवादित मुद्द है दस्वीन सुची के तहत लोग सभा के सदस्थी की अयोगता से सम् पर निनाए लेता है वो कौन लेते हैं लोग सभा अधिक्स लेते हैं यानि लोग सभा के सदस्थी की बात की जाती है तो लोग सभा अधिक्स लेते हैं लॉरेंज वक्र क्या धर्साता है ध्यान रखेंगे लॉरेंज वक्र आयवित्रण से सम्मद्ध रखते हैं आप्सन ए और किनके बीच सिरंग पटनम की संदी हुई थी दिए सिरंग पटनम की जो संदी थी ती अंगले मैसुर युद्धि के समय में हुआ था और ये टीपू सुल्टान और करने वाले इसके मद्द करीब 1792 में हुआ था ये ध्यान रखना है ठीक है 1792 में तो राइट आंसर ऑप् कपाल कुंडला के लेखक कौन है तो इसके लेखक बखीम चंदर चैतरजी बखीम चंदर चैतरजी आप्शन B निमलीखित में से कौन सरकार की व्याय की नियमिता और अर्थवस्था से समबह दीत है कौन तो लोग लेखा समीती, लोग लेखा समीती, option E आधुनिक नरसिंग प्रणाली का नेतित्व किसने क्या था? आधुनिक नरसिंग प्रणाली का नेतित्व किसने क्या था? Florence, Nightingale, जिन्ने हम लोग Lady with the Lamb के नाम से जानते हैं Lady with the Lamb और इन्हों ने ही Lord Rippon को भारत का द्वारक का संग्या भी दिया था? यह पूँ याद रखना वायू निचेपन के कारण निमलिकित में से कौन सा भुभाग बनता है? वायू निचेपन के कारण कौन सा भुभाग बनता है? तो Lowis का जो मैदान है वो हवाओ के द्वारा जो लाई कई मिटी होती है धोलकन होते है उसी के द्वारा निर्मित होता है कई बार हम लोग ने इसके बारे में बात की है तो Lowis यहाँ पर correct answer है एल नीनो जलधारा कहां पर कट होती है? एल नीनो की जो जलधारा है वो कहां पर कट होता है? पेरू के तरड़ पर पेरू के तरड़ पर option B ठीक है? पेरू के तरड़ पर अगला questions की क्यासनूर जो forest disease है जिसको KFD के नाम से जानते है इसकी खोज कब की गई थी? ध्यान रखेगा friends कि क्यासनूर जो forest disease है इसको हम लोग monkey fever के नाम से भी जानते हैं इसको जाना जाता है, तो यह जो आप यहां पे देख रहे हैं, डालेट यह भी पूझा सकता है कि क्यासनूर, क्यासनूर जो है कैसा नूर कह सकते हैं, क्यासनूर कह सकते हैं एक परकर का जंगल भी है वो कहाँ पर पढ़ता है वो करनाटक में है ठीक है करनाटक में और सबसे पहला जो ये मामला है इस डिजीज का सबसे पहला मामला 1957 में देखने को मिला था यहीं पर ये जो कह सकते हैं बीमारी होते हैं डीचेज होती हैं मनुस्यों और बंद्रों को परभावित करता है तो बस इसे आप याद रखे 1957 राष्टपती पर महावियोग कौन सुरू कर सकता है राष्टपती पर महावियोग जो लगा जाता है Article 61 के तहत लगा जाता है और ये किसी भी सदन के द्वारा उठाया जा सकता है, संसद की किसी भी सदन यानि लोकसभा, राजसभा में से किसी को द्वारा उठाया जा सकता है, एक बटा चार सदस्यों के द्वारा, ये ध्यान रिखा, कितने सदस, एक चौथाई सदस्यों के द्वारा, रंगना किला कहा और दिखे रिखेश्चा ev? रंगुना कीला कहा स्थी था रंग इंगीला पड़ता है महहाराश्थ में और सथा, महाराश्थ का तरकी प्रतहम भारतिय आद्यक्ष 5 सबसे पहली सम्हारी हमें कलकता अधिवेशन उसके आठ वर्स के पस्चात स्रीमति सरोजनी नाइडो 1925 में जो की कानपूर की अधिवेशन इन्हों ने किया था ठीक है कानपूर अधिवेशन इन्हों ने किया था और साथ ही साथ है उसके आठ वर्स के पस्चात फिर से नेली सेन गुपता ने 1933 मे फिर से कलकता दिवेशन के देख्षता की तो ये भी पूझा सकता है कि 1885 से गठन के पस्चात से लेकर के 1947 अजादी तक कुल कितरी महिलाओं के दौरा भारतिय स्टे कॉंग्रेस का अध्यक्ष महिला रही कितने महिलाओं के दौरा अध्यक्षता किया गया को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रतीत करता है जिससे पादव की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या बनेगा राइट आंसर हो जागा ऑप्सिन भी ऑक्सिन ऑक्सिन की खोज अक्सर पूछा जाता है कि अक्सिन की खोज 1880 स्वि में डार्विन ने क्या था अर अक्सिन के समझ में 2-3 पॉइंट जैसे की पौधों में पुस्पन को प्रेडित करता है साथ जाथ यहां पौधों की उपरी हिसे में बनता है यह ध्यान रेगा पूछा जाता है कि किस हिसे में बनता है तो पौधे के उपर हिसे में बनता है और यह ब्रीधी नियंतरक हार्मोन है ब्रीधी नियंतरक हार्मोन है नेक्स्ट रोन कहा कि गल्वान जो घाटी है वो कहां सती थे अक्सर यह चर्चा में रहता है तो गलवान घाटी, पूर्वी लदाख, पूर्वी लदाख, option A, पूर्वी लदाख, मांट नियारा गोंगो, कहां सतीत हैं, किस देश का ये ज्वाला मुख्य है, मांट नियारा गोंगो, यह जो ज्वाला मुखी है वो पढ़ता है कॉंगो कॉंगो गड्राज्य में आप्शन बी नेक्स्ट वन कह रहा है कि खोनोमा नेचर रिजर्व और त्रगोपन त्रगोपन अभ्यारन कहांस देता है साथ आप यह पहली बार नाम सुन रहोंगे काफी आप लोग में से काफी चोटी का नाम क्या नीचे कमेंड करके बता है जल्दी से कमेंड करके बता है कि नागालल के सबसे उची चोटी का नाम क्या है आरवे बैंक का कारे क्या है आरवे रिजर्व बैंक आफ इंडिया का कारे क्या है विदेसी मुद्रा का प्रबंधन करना विदेसी मुद्रा का नहीं रखता है तो वो है आपका हाइड्रोजन हाइड्रोजन ऑप्शन डी हाइड्रोजन की कोज हेंरी कवेंडिस नहीं किया था हेंरी कवेंडिस किसन गंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का संबंध किस राज्य से है या किंदर अक्सासित प्रदिश से किसन गंगा हाइ से समंद रखता है option B जिम्लिकित में से कौन सा मानोविका सुचकांग का parameter नहीं है मानोविका सुचकांग की जो माप की जाती है तीन चीजों पर प्रतिविक्तिया सेजुमिर्तिदर और प्रतिसत्विया इन तीन जारी के आता है तो UNDP के द्वरा ही यह जारी किया जाता ह। किस ने कहा कि 28-75 का विद्रोख British सासक को उखाड़ फेकनी के लिए भारती जनता की करांती है भारती जनता की करांती है Karl Marx नहें Karl Marx option A बिहार में कोशी परियोसना का निर्माण का स्री गनेश कब हुआ था तो इसका सही समद्ध हो जागा 1954 नेक्स टोन कहा रहा है कि निम्ली में से मालवी सी कुल का पौधा कौन से है मालवी सी कुल के अंतरगत कौन कौन से पौधा थें कई बार हम लोगों ने बात किया जैसे कपास हो गया, गुढ हल हो गया, भेंडी हो गया तो यहां पे गुढ हल बिल्कुल करेक्ट होगा निम्ली केत में से कि नेराश्टर पती याकूब खौन के साथ तासकंध करार पर संजोता किया था क्या फिर स्फाक्चर किया था तासकंद समझाता सिंपल सी भासा में तासकंद समझाता कब हुआ था तो ध्यान रखेंगे तासकंद जुआ था 10 जनुवरी 1906 को तुक्ति जनुवरी 1906 और इसके साथ एक और प्रशन पूशा था जैसे पंच सील हो गया यह भी याद काफी important है एकदम वीविया यह दोनों को याद में रखना है ठीक है तो तासकन समझोते पर याकूब खान के साथ कौन थे लाल भादू सात्री जी ऑप्सन सी पल्लव राजाओं की राधानी क्या थी पल्लव राजाओं की राधानी क्या थी काच्छी पूरम आप संसी काच्छी पूरम आज की वीडीयो का आखरी क्वेसंस के साथ ही चलेंगे और जो पहले हमारा पैटन था वही पैटन पर आगे बढ़ाएंगे जिसमें हम लोग क्या है questions को current effects में include करते ही है तो उसमें include किया जागा और आप लोग के demand के ओपर economics और science को थोड़ाज हम लोग questions को बढ़ाते चलेंगे तो बस बने रहे हैं और साथ साथ science के लिए ही जो हमारे telegram पर आपको pdf डेली दिया जाता है जिसमें 35 questions रहते हैं one liner form में आप उसको definitely पढ़िए और कल मैंने नहीं दिया था ताकि आप पिछले एक सब्ता के जो भी questions है आप उनको revision कर सके आज आपको मिल जागा आप हमारे 1954 तो यहां पर कह सकते हैं कोई भी गलत नहीं है तो correct answer हो जागा option D इन में से कोई नहीं ठीक है तो चलिए हम मिलते हैं next class में thanks for watching keep watching keep learning have a good day